आजकल ना Instagram पे ना एक चीज़ बहुत ज़्यादा चल रही है, आपने वो वाली रील्स देखी हुई हैं जब कुछ कुछ ना इन्फ्लुएंसर्स आते हैं और बोलते हैं गेट रेडी विद मी, ठीक है। जब वो दिखाते हैं कि अगर अच्छा लगना है तो ये पांच तरीके के जूते आपके पास होने चाहिए, आपको ना हाथ में ज्वेलरी पहननी चाहिए, नेकलेस पहनना चाहिए, आपके पास डॉग टैग्स, मतलब समझ रहे हो वो ज्वेलरी वाली वो सब चीज़ें होनी चाहिए, जीन्स आपको ऐसी बैगी बैगी पहननी है, ओवर साइज टी शर्ट्स अलग से होनी चाहिए, शर्टें अलग से होनी चाहिए, ये वो वगैरह, ठीक है। और उस टाइम पर ना जब हम उन रील्स को देख रहे होते हैं ना, हमें बड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा होता है, ठीक है। लेकिन मसला पता है क्या, जब हम उन रील्स को देख रहे होते हैं ना, हम ना अपनी औकात भूल जाते हैं। कॉलेज में ना हर बच्चा ना, मेजॉरिटली बच्चे ना इस चीज़ से सफ़र करते हैं कि ना उनके अंदर कंपैरिजन वाली स्टेट आ जाती है कि भाई वो देखो वो वाला जो सामने लड़का है वो तो कितना अच्छे तरीके से तैयार होकर आ रहा है, वो लड़की है उसके पास देखो ना, उसके पास तो लैपटॉप है, उसके पास ये है, उसके पास वो है, उसका फॉलोअर्स है, उसके पास ये है, उसको तो सब लोग इतना जानते हैं, मेरे को क्यों नहीं जानते हैं। यहाँ पर इन सब चीज़ों की वजह से जो आप सोशल मीडिया पे देखते हो ना, यहाँ पर दिमाग खराब होता है। एंड स्पेशली अगर आपको ये फ़र्स्ट ईयर में चीज़ें समझ नहीं ना आएंगी तो फोर्थ ईयर फोर्थ ईयर के आते आते ना आपकी इतनी बेकार माइंडसेट बन जाएगा ना आपका इन सब चीज़ों के लेकर, जो आपको शायद से आने वाली लाइफ में बहुत ज़्यादा दिक्कतें देगा। तो अगर आप एक फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो यार, तो आपको वो वाली चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो में जो शायद से आपको पता होनी चाहिए, जो आपका माइंडसेट ठीक करेंगी और जो आपको एक रियलिटी चेक देंगी इन सब चीज़ों के बारे में। बात करें ना अगर आप Instagram पे, मैं मानता हूँ यार Instagram पे ना बहुत तरीके का कॉन्टेंट चलता है, जहां पर आप देखते हो कि यार कि लोगों के पास पहनने के लिए तो सौ तरीके के कपड़े हैं, इतने महंगे महंगे जूते पहन रहे हैं, जॉर्डन्स है, कोई ये है और ये है, और हमारी औकात तो बाटा खरीदने की भी नहीं है, समझ रहे हो। तो ना वहां पर कंपैरिजन स्टेट आता है। अब आप ना कॉलेज में यार ये वाले व्लॉग्स वगैरह भी देखा करोगे, जब यार तुम देखते हो कि इक्कीस इक्कीस साल के जो बच्चे हैं तो वो गाड़ियां लेकर चल रहे हैं, कोई सुपर कार ले रहा है, तो कोई अपनी ड्रीम लाइफ जी रहा है। तो वहां पर ना हम क्या करते हैं कि हम ना अपनी जर्नी उनके साथ कंपेयर करना शुरू हो जाते हैं कि भाई मेरे पास क्यों नहीं है। एंड नो मैटर what यार, तुम्हारे ना तुम चाहे जो मर्जी कर लो ना, लेकिन ना एक ना एक टाइम पे बच्चे का दिमाग ना इस चीज को लेकर जरूर खराब होता है कि भाई मेरे पेरेंट्स के पास ना वो चीजें क्यों नहीं है और उसके पास क्यों है, समझ रहे हो। ये चीज ना हमारे दिमाग में आ जाती है, क्योंकि जब हम आप कॉलेज में अभी आप जाओगे ना, जब आप आगे, तो जब आप देखोगे आपके दोस्तों के पास आईफोन है, लेकिन आप तो रेडमी से काम चला रहे हो अपना। जब आपका दोस्त देखेगा यार कि आप वो ना अपनी बंदी को गाड़ियों के अंदर घुमा के ले रहा है, ठीक है, लेकिन आप बोलोगे यार मेरे को तो बंदी बनाना भी नहीं आता है, तो वो कंपेरिजन वाली स्टेट बहुत ज्यादा आती है, ठीक है। इस जगह पे आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले बात करते हैं कि हमें जो बुरा लगता है। देखो जो बुरा लगता है ना वो ठीक है, मैं समझ सकता हूं, लेकिन इस बुरे लगने को ना हमें रोकना भी पड़ेगा। हमें ये चीज़ समझनी पड़ेगी यहाँ पर कि यार ये जिस भी चीज़ के ऊपर हम कर रहे हैं ना कि हमें बुरा फील लग रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ थोड़े टाइम के लिए है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मेरे को एक बात बताओ, अगर कोई भी बच्चा जैसे अगर कॉलेज में गाड़ी लेकर आ रहा है, राइट, उस टाइम पे अगर आपको बुरा फील हो रहा है तो यार आपको ये वाली चीज़ समझनी पड़ेगी कि ये गाड़ी उसकी नहीं है, उसके बाप ने कमाई हुई है और वो चला रहा है, उसका बच्चा चला रहा है आगे, राइट। तो ये चीज ना आपको पता है कब समझ आएगी, जब आपके चार साल की डिग्री कंप्लीट होगी। कैसे समझ आएगी अब मैं वो आपको समझाता हूं।
ठीक है। अगर मैं अपने दोस्तों की बात करूँ ना, तो अगर आप मेरे college vlogs को अगर आप बहुत पहले से देख रहे होगे या फिर अगर इस चैनल पे नए होंगे ना, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यार मेरे ग्रुप के ना, मेरे ग्रुप में हर तरीके के लड़के थे। एक ऐसे बच्चे भी थे यार जिन्होंने कॉलेज के अंदर गाड़ियाँ रखी हुई थी, जो अगर शूज़ पहनने के लिए आते थे तो तीस तीस हज़ार रुपये के जूते पहनते थे, ये वाले बच्चे भी थे मेरे साथ, ठीक है। और हमारी पक्की यारी थी, ठीक है, जिसको बोलते हैं। और उसी जगह पर हमारे साथ वो वाले बच्चे भी थे यार कि जो ना जिनके पास नहीं कपड़े वगैरह होते थे। मैंने मतलब लिटरली ऐसे बच्चे भी देखे हुए हैं यार कि जो मतलब कॉलेज यूनिफॉर्म के लिए अंदर जाते रहे, इसीलिए क्योंकि यार उनके पास ना कपड़े वगैरह नहीं होते थे खुद के लिए, ठीक है। और मतलब हमने देखे हुए हैं वो सब वगैरह बच्चे, ठीक है। और उस टाइम पे भाई कंपैरिजन, और मैं आता था बीच वाला, क्योंकि ना मैं इतना ज़्यादा अमीर भी नहीं था, मैं इतना ज़्यादा गरीब भी नहीं था अपने पापा की वजह से, ठीक है। तो यार मैं ना कभी कभी देखता था, अच्छा यार इसके पास ये है, अच्छा इसके पास वो है, ठीक है। तो ना उस टाइम पे मैं समझता था कि भाई बुरा भी लगता है ये वो वगैरह, लेकिन ये मेरा माइंडसेट ना पहले दो चीज़ों की वजह से बदल चुका था। पहला एक बदला मेरा कॉलेज से निकलने के बाद, और दूसरा जो मेरे पापा की एडवाइस थी हमेशा, वो मैंने पहले भी एक वीडियो के अंदर बोली हुई थी, वो चीज़ आपको भी मदद करेगी कि पापा ने ना मेरे को हमेशा एक चीज़ बोली हुई है कि बच्चे अगर तू दुनिया में जीना चाहता है ना, तो अपने से ऊपर लोगों को अपने से ऊपर वाले लोगों की चीज़ें देखेगा ना तो तू हमेशा मरेगा, हमेशा डिप्रेशन आएगा, लेकिन अपने से नीचे वाले लोगों को देखना। तो जब आपको पता है ना यार कि आपकी औकात नहीं है, आपके पेरेंट्स इतने ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते इन सब लग्जरी वाली चीज़ों को, समझ रहे हो, तो यार आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि भाई आपको ना इंस्टेड आप अपने ऊपर लोगों को देखो और उनसे कंपेयर करने की कोशिश करो अपने आप को, आप अपने आप से नीचे वाले लोगों को देखना शुरू करो, तब जाके थोड़ा सा ना मतलब आपके अंदर सर्वाइवल वाली चीज़ आएगी। दूसरी चीज़, ये जो ना कंपैरिजन वाली चीज़ें होती है ना कि यार हाँ उसके पास ये है, उसके पास ये है, मेरे पास ये नहीं है, ये सारी की सारी ना चीज़ें पता है कब खत्म होती है? जब तुम्हारा कॉलेज खत्म होता है। कॉलेज के बाद ना हर एक बच्चा एक चीज़ फील करता है, और वो ये होता है कि भाई अब करना क्या है। नो मैटर उसके बाप का जितना मर्जी बड़ा बिजनेस हो, नो मैटर उसके बाप का कुछ भी नहीं हो, लेकिन वो हर एक बच्चा ना ये जरूर फील करता है कि भाई अब करना क्या है। और उस टाइम पे वही बच्चा जीत पाएगा जिसने अपने इन चार सालों के अंदर या तो अपने आप को इतना इंप्रूव किया हुआ होगा कि नहीं भाई आज वो थोड़े पैसे कमाने लग जाए मार्केट के अंदर, या फिर उसका बात करने का तरीका अच्छा होगा, या फिर उसका इतना माइंडसेट अच्छा होगा कि हाँ भाई कि मेरे को अब अपने लिए काम स्टार्ट करना है। लेकिन अगर तुम कॉलेज के अंदर ये कंपैरिजन वगैरह वाली चीजों के अंदर फंस के रह गए ना, तो, तो तुम फंसे ही रह जाओगे, क्योंकि कॉलेज के अंदर ना ये कंपैरिजन बहुत ज्यादा आने वाला है तुम्हारे पास। तो यार लड़कियों के लिए भी ये एडवाइस है जो फ़र्स्ट ईयर के बच्चे हैं, और जो सेकंड ईयर के मतलब जो फ़र्स्ट ईयर के लड़के हैं उनके लिए भी यही एडवाइस है, एडवाइस है कि किसी और को देखकर अपनी ज़िंदगी की रियलिटी को चेंज करने की कोशिश ना करो। नो डाउट अपने से ऊपर वाले बच्चों को देखो कि हाँ भाई उनके घर पे इतना पैसा है, अब मैं पैसा कमाऊंगा तो मेरे को भी अपनी स्किल्स डेवलप करनी है और मैं भी पैसा कमाऊंगा, मेरे को अपनी फैमिली को सस्टेन करना है, राइट। लेकिन अगर तुम ये चीज़ देख रहे हो कि नहीं भाई उसके पास इतना पैसा है, तो मेरी कोई अकड़ है, मेरे को कोई जानते होंगे, कौन saksham mahajan भाई, कोई किसी को नहीं जानता है। जब तुम बड़े कॉलेज में आते हो ना, किसी को घंटा फर्क नहीं पड़ता कि तुम क्या हो और क्या नहीं हो, तुम्हारे बाप के पास कितने पैसे हैं, तुम्हारे बाप के पास कितने पैसे नहीं है। सिर्फ लोगों को ये चीज़ फर्क पड़ता है कि क्या तू उनके साथ सही तरीके से बात करता है या फिर नहीं बात करता है। अगर तुम लड़की हो ना, तो तुम अगर सही तरीके से बात नहीं ना करोगे लोगों से, तो तुम्हारे कैरेक्टर के ऊपर बात उठा दी जाएगी, तुम्हारे पीठ पीछे बैक बिचिंग होगी जो लड़कियां हैं। और फिर जब ऐसी बातें होती है ना, तो लड़कियां सहन नहीं कर पाती हैं, बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं, रोने लग जाती हैं। लड़कों का क्या होता है कि लड़कों को पीठ पीछे सारे फुद्दू बोलना शुरू हो जाते हैं, ये चीजें होती हैं। तो यार इस ना झमेले से बाहर निकल जाओ बहुत जल्दी। अगर तुम्हारे फ़र्स्ट ईयर में भी अभी ये माइंडसेट है ना कि मैंने लोगों को प्रूव करने के लिए कुछ करना है या फिर मैंने कपड़े इसीलिए पहनने हैं ताकि वो लड़की इंप्रेस हो, भाई कुछ फर्क नहीं होता है। रियल लाइफ एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, ठीक है। मेरे पास ना कॉलेज में महंगी से महंगी शर्टें भी हुआ करती थी और ढाई सौ रुपये की भी शर्ट हुआ करती थी, ठीक है। लास्ट ईयर में ना मैं जब अपने कॉलेज में ना घूमा करता था ना लड़कियों वगैरह के साथ, मतलब जैसे जाते थे, तो ना मैं ट्राउजर के अंदर, और ये जो मैंने ट्राउजर पहना हुआ ना इसके अंदर मैं चला जाया करता था, और टी शर्ट के अंदर, ठीक है। क्योंकि भाई लास्ट ईयर तक ना आते आते ना हमें ये चीज़ समझ में आ गई थी कि भाई जिंदगी के अंदर अगर कुछ काम आएगा ना तो वो होगा नोट, पैसा। किसी को घंटा फर्क नहीं पड़ेगा, किसी भी बंदी को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा कि तुमने क्या कपड़े पहने। तो अगर तुम लोगों को इंप्रेस करने के लिए ये सब चीजें कर रहे हो ना, नो डाउट तुम्हारे पास पैसा है तो तुम करो, ठीक है। अगर तुम्हारे पास पैसा है तो तुम करो साइड बाय साइड, लेकिन वो गधा भी मत बनना कि यार जो सिर्फ इंप्रेस करने के चक्कर में अपने आप को ही कुछ इंप्रूव नहीं कर रहा है, जिसको बात करना नहीं आता है, स्किल्स नहीं है कोई भी, समझ रहे हो ये सब चीजें। अगर तुम्हारे पैसे हैं तो तुम करो, लेकिन अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं ना है तो उस टाइम पे भाई कंपेयर करने वाली और अपने आप को सड़ाने वाली ये सब चीजें बंद कर दो। तो यार यही चीज़ आपके लिए एडवाइस देना चाहूँगा कि फ़र्स्ट ईयर में अगर हो तो ये माइंडसेट लेकर चलना कि भाई दूसरे की जर्नी कुछ हो रहा है, मेरी जर्नी कुछ हो रहा है, मेरे को अपने से फ़र्क पड़ता है। और सिर्फ एक बात याद रखना कि तुम कितने ज़्यादा वैल्यूएबल हो मार्केट के अंदर, कितनी तुम्हारी कदर है और कितनी तुम्हारी इज्जत है, वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ से डिफाइन की जाएगी कि तुम्हारे पास कितना पैसा है। मार्केट के अंदर लड़कों के लिए यही है भाई, ये चीज़ समझ लो। ये हार्श फैक्ट तुम्हें तीन चार साल के बाद समझ आएगा, मेरे को समझ आ चुका है, बाकी दोस्तों को भी समझ आ चुका है, फ़र्स्ट ईयर में नहीं आया होता है। ये पर्सनैलिटी, पर्सनैलिटी, बाल, ये वो कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। पैसा कमाने के पीछे भागो और पैसा कमाने के लिए स्किल्स के ऊपर काम करो और अपनी नॉलेज के ऊपर काम करो। तो वैल्यूएबल बनो नॉलेज से, स्किल से, ना कि कपड़ों से। तो यार I hope आपको ये चीज़ अच्छी लगी हुई होगी, ये वीडियो थोड़ा मोटिवेशन के तौर पे ही ले लेना यार। मैं वही चीज़ें बोल रहा हूँ जिस चीज़ों ने मेरे को मदद की हुई है, क्योंकि ये जो रैट होल है ना कपड़ों वगैरह का कंपैरिजन का, ये बहुत गंदा है। इसके अंदर फंसोगे ना तो इसी के अंदर फंस के रह जाओगे। तो इतना ज़्यादा मतलब लोड मत लो, कोई डाउट वगैरह है तो उसको कमेंट बॉक्स में पुट डाउन कर दो, मैं ज़रूर उस कमेंट का रिप्लाई दूंगा। अगर आप आने वाले टाइम में ये वाले वीडियोस चाहते हो कि कितने पैसे मैं कमा रहा हूँ ऑन अ मंथली बेसिस और कैसे कमा रहा हूँ और कैसे स्किल्स आपको सीखने चाहिए ऑन अ, मतलब अभी से आपको शुरुआत कर देनी चाहिए फ़र्स्ट ईयर से, तो मैं उसके ऊपर भी आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊँगा। इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं यार हंड्रेड लाइक्स, तो यार प्लीज़ करवा देना यार। टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स तक हमारी मतलब हमने अभी सोचा हुआ गोल लेकर चल रहे हैं, तो प्लीज़ यार मदद कर देना। आपका एक सब्सक्राइब मेरी बहुत ज़्यादा मदद करेगा मेरे को ग्रो करवाने के लिए। Till then I see you all in the next video. Saksham Mahajan this side, peace.